बहुत सारे कस्टमर को, रीसेलर को ये एरर आ रहा है जब वो उनका अकाउंट ओपन करते हैं, रीसेलर वेरिफिकेशन फेल। इसका सिंपली मतलब यही होता है कि आपका अकाउंट जो है Meesho की एंड से ब्लॉक हो गया है और आप अभी अकाउंट यूज़ नहीं कर सकते हो। तो पहले तो समझ लीजिए कि ये होता क्या है, ठीक है। आप जब भी कभी Meesho की कोई टर्म्स एंड कंडीशन फॉलो नहीं करते हो तो Meesho आपका रीसेलिंग का अकाउंट जो है ब्लॉक कर देता है ताकि आप Meesho के साथ में सेलिंग ना कर सको। अभी बहुत सारे यूट्यूब पे वीडियो ऐसे बन रहे हैं जो कि दावा करते हैं कि हम जो है रीसेलर वेरिफिकेशन फेल का ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व करके देंगे। तो मैं क्लियर कट आपको यहाँ पे बताने वाली हूँ कि ऐसा नहीं होता है। अगर Meesho ने एक बार आपका अकाउंट ब्लॉक कर दिया है तो आप चाहे कुछ भी कर लो, कोई भी फार्मूला यूज़ कर लो, वो अकाउंट आपका अनब्लॉक नहीं होगा, ठीक है। सेकंड थिंग है कि आपको ये भी बताया जाता है कि अगर आप सब इंफॉर्मेशन नया फिल करते हो, मोबाइल नंबर चेंज कर देते हो, email ID, bank detail and etcetera, अगर आप सब कुछ डिटेल चेंज करते हो तो आपका अकाउंट जो है फिर से स्टार्ट होता है Meesho पे। तो हाँ फ्रेंड्स, आप अकाउंट वैसे ओपन कर सकते हैं, लेकिन आप ज़्यादा दिनों तक वो अकाउंट यूज़ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप ऐसा करते हो तो मान लीजिए आपका अकाउंट ओपन भी हो जाएगा, बट जैसे ही आप कोई ऑर्डर प्लेस करते हैं, एक दो ऑर्डर प्लेस करते हैं, तो तुरंत आपका अकाउंट जो है बंद होने के 99% चांसेस है। मतलब होता ही है, हंड्रेड एंड हंड्रेड परसेंट आपका अकाउंट वो ब्लॉक ही होने वाला है, ठीक है। तो अभी इसमें क्या होता है प्रोसीजर, Meesho जब भी किसी रीसेलर का अकाउंट ब्लॉक करता है तब वो उसकी कोई इंफॉर्मेशन वगैरह ब्लॉक नहीं करता है, वो डायरेक्टली जो है रीसेलर का मोबाइल का I M E I number block करता है, ठीक है। इसके कारण क्या होता है, आप उस I M E I number के मोबाइल में कितने भी अकाउंट ओपन कर लो वो सभी उसमें ब्लॉक ही होने वाले हैं। इसलिए आप आपका बिल्कुल भी टाइम वेस्ट मत कीजिए। आप नए अकाउंट बनाओगे फिर से वो क्लोज हो जाएगा, फिर से आप परेशान हो जाओगे, यूट्यूब पे वीडियो सर्च करोगे, तो इसमें टोटली आपका वेस्टेज ऑफ टाइम है। और आपकी जो भी इंफॉर्मेशन है, जितनी आप बार बार इंफॉर्मेशन Meesho के पास डालोगे उतनी वो सभी ब्लॉक में चली जाएगी, ठीक है। तो भी इस पर आपको सिर्फ एक ही सॉल्यूशन है। सॉल्यूशन ये है कि आपको जो है न्यू मोबाइल परचेस करना पड़ेगा और ये ध्यान में रखना है कि जब भी आप न्यू मोबाइल परचेस कर रहे हो वो मोबाइल में एक भी इंफॉर्मेशन जो ब्लॉक I M E I number में है वो आपको फील नहीं करना है। अगर आपने प्रीवियस वाले मोबाइल में जितनी भी आपकी Meesho का अकाउंट ब्लॉक हुआ है वो एक भी इंफॉर्मेशन अगर इसमें डाली तो फिर से अगेन सेम प्रॉब्लम आपको फेस करना पड़ सकता है। तो फ्रेंड्स, इस पर कोई भी सॉल्यूशन नहीं है। मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगी कि आप जो है रीसेलर वेरिफिकेशन फेल, ठीक है, ये प्रॉब्लम सॉल्व आपका नहीं होगा। अगर आपको Meesho के साथ में फिर से बिजनेस करना है तो आपको नया मोबाइल ही परचेस करना पड़ेगा, या तो आपको किसी और के अकाउंट से जिनका अकाउंट चालू है उनके मोबाइल से आपको ऑर्डर करना पड़ेगा। Thank you.